दोस्तों इस रेसिपी के लिए मैंने मसाला क्या लिया है, ज़्यादा मसाले नहीं लिए मैंने। थोड़े से लहसुन लिए, इसे मैंने छील लिया है। 1 चम्मच जीरा है, 2 बड़ी इलायची है और 2 छोटी इलायची है, 4 लवंग है, कुछ काली मिर्च के दाने हैं और ये कुछ खसखस के दाने हैं। और मैंने धनिया के बीज लिए हैं और पे धनिया के बीज लिए हैं और ये अदरक का टुकड़ा है जिसे मैं फोड़ लूँगी इस तरह से, पेस्ट बना लूँगी। तो सील के मसाले जो है बहुत खुशबू अच्छी आती है, खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट रहता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं अच्छे से इसे पीस लूँगी। तो बस हमारे मसाले पिसाने वाले हैं, ऑलमोस्ट रेडी है। फ्रेंड्स मैंने मसाले को पीस लिया है तो इसे उठा लेती हूँ। फ्रेंड्स मैंने आलू उबाल लिए थे पहले से, तो क्या करना है, इसे आप साबुत भी रख सकते हैं और दो दो टुकड़ों में भी काट सकते हैं। तो मैं तो यहाँ दो दो टुकड़ों में कट कर ले रही हूँ और इसे आप फ्राई करने वाले हैं। तो आलू को मैंने यहाँ ज़्यादा नहीं उबाला है, बस एक सीटी लगा लिया था और इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था। मैं अभी कट कर रही हूँ, ये देखिए डन हो गया है। दोस्तों आलू को मैरिनेट करना है तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर और गरम मसाला डाल रही हूँ आधा चम्मच। आप यहाँ पे कोई भी गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार जैसे कि, और इसे अच्छे से इस तरह से मैं इस पर लगा लूँगी, अच्छे से कोट कर लेना इस तरह से। और इस आलूओं को हम फ्राई करने वाले हैं अभी। मैंने 4 चम्मच कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था और तेल को अच्छे से फैला लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स मैं आलूओं को यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ। तो एक एक करके इस तरह से फ्राई कर लेना, एकदम कर लेना है। बहुत मज़ेदार, बहुत फ्लेवरफुल है ये सब्ज़ी। तो इन्हें तुरंत नहीं छूना है, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। तो ये देखिए लग रहा है ना क्रिस्पी। तो एक साइड से ये डन हो गया है। देखिए फ्रेंड्स आलू हमारे डन हो गए हैं, अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। तो इन्हें मैं निकाल ले रही हूँ। तो इसी तरह से आपको भी फ्राई करना है aalodam के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे आलू सभी फ्राई हो गए हैं। कढ़ाई में मैंने यहाँ पे पचफोरन लिया है 1 चम्मच, इसे डाल देना है और अच्छे से तड़का लेना है। दोस्तों मैंने 4-5 मिर्चियाँ हरी वाली कट कर ली है और 2 तेज़पत्ता लिया है और दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, तो इसके अंदर डाल देना है।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा मिर्च लाल हो गया है। तो मैं इसमें 3 बड़े प्याज जो मैंने क्रश कर लिए थे इसे ऐड कर देना है। तो प्याज को अच्छे से भून लेना है। मैंने यहाँ पे 1 चम्मच राजेश मसाला लिया है, इसे डाल दूंगी यहाँ पे। और आधा चम्मच में इसमें हल्दी डालूंगी और आधा चम्मच में इसमें डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। और ये बस कलर के लिए है, ये ज़्यादा तीखी नहीं रहती है। मिर्ची का इस्तेमाल हमने पहले भी किया है। तो इसे भून लेना है थोड़ा सा। फ्रेंड्स, जो हमने पेस्ट बनाया था मैं उसे अभी डाल दूंगी इसके अंदर और इसे भी अच्छे से भून लेना है जब तक ये अपना तेल ना रिलीज कर दे। Pori का पानी इसे भी हम धो के डाल देंगे, वेस्ट नहीं करेंगे। मम्मी भी तो ऐसे ही करती हैं। तो पूरा का पूरा इसे अच्छे से भून लेना है, एक भी मसाला वेस्ट नहीं करना है। इसी स्टेज पे मैं नमक ऐड करूंगी। नमक से क्या होता है, प्याज जल्दी गल जाता है। तो नमक याद रखना है कि हमने पहले भी डाला था आलू में, तो थोड़ा ही नमक डालें, बाद में कम और डालें, एक साथ नमक कभी ना डालें। तो ये देखिए तेल हल्का हल्का रिलीज करने लगे हैं मसाले। तो 2 से 3 मिनट और धीमी आंच पे मैं इसे भूनूंगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। फ्रेंड्स, मसालों ने तेल अच्छे से रिलीज कर दिया है। तो मैंने यहाँ पे जो पोटैटो फ्राई किए थे इसे डाल दूंगी। तो अच्छे से कर लेना इसे मिक्स। तो बहुत ही मसालों में से खुशबू डिलीशियस आ रही है, यानी स्वादिष्ट आ रही है। तो इसी स्टेज पे मैं ऐड करूंगी पानी। तो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे 1 कटोरी पानी लिया है। तो एक साथ पानी नहीं डालूंगी मैं, चलाते जाऊंगी और पानी डालते जाऊंगी। तो मैं यहाँ पे लटपट ग्रेवी बनाने वाली हूँ, ज़्यादा पानी नहीं डालूंगी। तो 1 कटोरी अभी डाल दिया है मैंने पानी। तो यहाँ पे मैं आधा कटोरी और पानी डाल रही हूँ इसके अंदर। बस ये परफेक्ट है। अब इसमें अच्छे से बॉइल्ड आने देते हैं। इसे ढक देते हैं, 2 से 3 मिनट के लिए पकने देते हैं। फ्रेंड्स, सब्जी में हमारी उबाल आ गए हैं। तो देखिए कितना प्यारा कलर आया है। तो एकदम लटपट ग्रेवी मैंने यहाँ पे बनाई है। तो 1 मिनट और पका लेती हूँ, फिर इसके बाद हम सर्व करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इस aalodam के साथ हमें पूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आटा गूँथ रहे हैं पूड़ी बनाने के लिए। यहाँ पे डो हम कड़क लगाने वाले हैं और सॉफ्ट भी लगाने वाले हैं। तो मतलब गीला नहीं रहेगा। जिस गीला रहने से क्या होता है ना, तेल एब्जॉर्ब ज़्यादा करता है। तो हमें पूड़ी के लिए हमेशा आटा सख्त रखना है और मुलायम चिकना रखना है। तो उसी तरह से मैं यहाँ पे आटा गूँथ रही हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लगभग आटा मेरा गूंथने वाला है, तो ऑलमोस्ट डन होने वाला है ये। तो 5 से 4 मिनट लगता है इसे गूंथने के लिए। तो आराम से हथेलियों से इसे गूंथ लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आटा मेरा सेट हो गया है। तो मैं इसे ढक के रख दे रही हूँ 10 मिनट के लिए। तो देखिए एकदम ये सॉफ्ट और चिकना हो गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे चकले काट रही हूँ पूड़ी के लिए। तो देखिए थोड़ा सा तेल लगाना है चकले पे और इसे बेल लेना है। पूड़ी बनाना सबको आता है, लेकिन जिसे नहीं आता है, जो बिगनर है उनके लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूड़ी मेरी बेला गई है। तो मैं इसे करके मैं पूड़ी को यहाँ पे फ्राई करने वाली हूँ। तो इस तरह से इसे दबा दबा के फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए पूड़ी फूल जाती है इस तरह से दबाने से। एक और डाल दे रही हूँ मैं। तो हम इस तरह से ये दबाते हैं पलटे से, तो ये फूलने लगता है और पूड़ी इसके साथ बहुत ही फ्रेंड्स अच्छा लगता है। आप एक ही रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। आपके घर पे मेहमान आए हों या कभी भी आपका संडे के दिन खाने का मन करे तो आप एक बार ज़रूर इसे बनाएं। तो ये देखिए हमारी सभी पूड़ियाँ फूल रही हैं कितने अच्छे से। तो मैं इन्हें निकाल ले रही हूँ। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। तो देखिए दोस्तों, मैं इस सब्ज़ी को निकाल ले रही हूँ प्लेट में। तो ये लग रही है ना मस्त। तो इस तरह गर्मा गर्म इसे पूड़ी के साथ सर्व करिए। ली है और ये पूड़ी बहुत ही क्रिस्पी है। तो आलू दम में इसे करना है इस तरह से डिप और इस तरह से अब मुंह में डालना। तो ये देखिए एकदम लटपट ग्रेवी वाली आलू की सब्जी, मस्त इसे खाना है।
Delicious.